नमस्कार कैसे हैं आप इलक्ट्रोनिक मैकनिक का ये कोर्स जिसकी वीडियो लगाता जारी कर रहे हैं आज इस वीडियो के माधिम से साथवे हपते से लेकर बारवे हपते तक क्या चीज पढ़ाई जाएगी उसका सालेबस फस सैवेस्टर का बता रहे हैं उसमें पिछले वीडियो में हमने पहले से लेके पहले सपता से लेके छेटे सपता तक का सेलेबस बताया था उसमें प्रैक्टिकल क्या होंगे और उसमें ठ्योरी क्या पढ़ाई जाएगी अब है साथवे हपते का साथवे हपते में जो पढ़ाई जाएगा जो फोकस होगा होगा test and service different batteries used in electronic applications and record the data to estimate repair cost. इसमें हम जो electronics application में electronics में जो भी batteries का इस्तिमाल होता है उनके बारें बताए जाएगा उनकी test कैसे होती है उनकी service कैसे की जाती है और उनको अगर repair करना पड़े तो उसका estimate costing कैसे निकालेंगे उसका बताए जाएगा जिसमें कि साथ practical होंगे आपके साथवे सब्ता हमें 7th week में पहला practical होगा यह cell and batteries के बारें बताए जाएगा इसमें जो मैंने बताए था और practical होगा identify the positive and negative terminals of the battery दो घंटे का यह practical होगा इसमें बताए जाएगा कि आप कैसे पहचान होगे कि battery का positive terminal कौन सा है negative terminal कौन सा है यानि positive का मलत हो गया धनात्मक और रिनात्मक और दूसरा जो practical होगा course का यह तीस्वा practical होगा साथवे सब्ता का जो दूसरा practical होगा course का हो तीस्वा होगा और यह practical क्यों एक घंटे का होगा इसमें आपको identify करना है rated output voltage and AH capacity of given battery जो भी battery आपको दी है तो कैसे पहचान होगे आप उसकी output voltage क्या है और AH capacity उसकी क्या है यह एक घंटे का practical होगा तीस्वा practical होगा course का साथवे सब्ता का दूसरा होगा एक घंटे का क्योंकि हर हफ्ते 25 घंटे का practical होना है और जो तीसरा practical होगा और course का होगा यह तुस्वा practical उसमें आपको measures the voltages of the given cells oblique battery using analog oblique digital multimeter multimeter की मदद से आपको बस्षिकाया जागा कि voltage किसी भी battery का या cell की battery कैसे ना पी जाती है analog multimeter से या digital multimeter से multimeter का यूज आपको पहले ही बता गया होगा पहले जो आपने practical कि यह 32 जो चौथा होगा सब्ते का और course का 32 अप्रेक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्र करते हैं, यह सिखाय जाएगा, और 33 वा प्रेटिकल जो कोर्स का होगा, साथवे सपता का यह पाँच वा प्रेटिकल होगा, आपको मैंटेन करना है, सेकंडी सेल क्योंकि यह रिचारज़ेबिल सेल होता है, इसको आपको कैसे घंटे का प्रेक्टियल होगा और जो 34 प्रेटकल होगा चैटा होगा साथवे सप्ता का उसमा आपको मेजर दा स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ दा इलेक्रोलाइट यूजिंग हाइड्रोमेटर हाइड्रोमेटर से आपको ग्रेविटी कैसे नापनी है ओ सिखाया जागा तीन घंटे का प्रेक्टियल होगा और अंतिम जो प्रेक्टियल होगा साथवे हफ्ते का 35 प्रेक्टियल होगा इस फर्स सेमिस्टर का उसमें टेस्ट बैटरी एंड वेरिफाइड वेडर दा बैटरी इस रेडिफ और यूज और नीड्स रिचार्ज और अपको सिखाया जागा कि बैटरी यूज करने के लिए तैयार हो चुकी है या नहीं है कैसे वेरिफाइक करोगे वो सिखाया जागा यह होंगे साथ प्रेक्टल साथ हफ्ते में और इसमें जो थिएरी होगी थिएरी में भी वही बैटरी और सेल कि बाद तो शिखाया जागा जो थिएरी में भी आपको प्राइमरी चैल्स और बैटरी के बारे मंद बताया जागा प्रामरी और सेकंडरी और मैट्रियल क्या इसमें होता है उनकी स्पेसिफिकेशन के हैं सेल्सी और बैटरीज की उनकी चार्जिंग प्रोसेस क्या है एफ connectivity नापनी है कि कैसे ना पी जाती है कैसे पर यो सारसे जा आगा टाइप OUT आप connect करोगे आपस में तो सीरीज में कैसे करोगे और पैरलल कैसे करोगे और इनका परपज क्या होता है इनको क्यों connect करते हैं यह त्योरी में पढ़ाया जागा साथ हुए हपते में आठ्वा और नवा हपता जो होगा उसमें सिखाया जागा various electronic component यहां से electronics पर फोकस होगा electronics component के बारे में बताए जाएगा और उसमें प्रॉपर measuring instrument इस्टूमेंट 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 को आपको बताए जाए कैसे नापते हैं and compare उनका उनकी जो continuity है जो भी data उनका मेजर करोगे उसका जो एक standard parameter है उसमें आपको compare कैसे करना है उस्टूमेंट के माज़ए जाएगा इसका जो थ्योरी होगी वह होगा कि voltage में भी एसी voltage मिनाप सकते हो DC voltage भी नाप सकते हो current मैं AC current नाप सकते हो DC current नाप सकते हो आप की continuity नाप सकते inherent नाप सकते हो आप अगर diode transistor इनकी भी rating का पता कर सकते हो वो भी मल्टिमेटर आने लग गया है तो अलग-अलग टाइप के मल्टिमीटर हैं तो उसमें सिखाया जागा आप एसी बोल्टिज कैसे नाप होगे डिसी बोल्टिज कैसे नाप होगे एसी करेंट कैसे नाप होगे डिसी करेंट कैसे नाप होगे और किसी भी रेस्टेंस की अगर रेस्टेंस नापना है तो कैसे नाप होगे वह मल्टिमीटर जो का यूज बताए जागा आपका पहला प्रेंकल होगा 8-9 हपते का और कोउस का छतीशन होगा सेतियु सा प्रेंकल होगा कोस का और 오른 nuovo हपते का दूसरा लगर फ्रेंट टाइप्श बिप्रन टाइप्श ऑफ मेंटर एस यूद्ई किसी parameter को नापने के लिए अलग अलग जो instrument है उनके बारे में को उनको पहचानने के बारे में बताया जाएगा कौन सा instrument क्या है क्या नापने है उसके सारे क्या प्रेक्टर होगा कौर्स का और और आठो और नौए हफते का तीसरा प्रेडल को इसमें आपको कैथोर्ड रे ओसिलोस्कोप का जो फ्रेंट पैनल है उसको उसके बारे में बताया जागा उसके फंक्सन के बारे में समझाया जाएगा सियारो वह भी मेजरिंग इस्टूमेंट है इसमें आप उसको वेफ हो में देख सकते हो करेंट को तो वह का उसका फ्रेंट पैनल है उसमें क्या-क्या चीज है क्या-क्या उनका यूज है और यह होगा बारा घंटे का प्रेक्टिकल और जो आपका 29 फ्रेक्टिकल होगा कॉर्स का और 29 हफ्ते का चौथा प्रेक्टिकल होगा वह होगा आपको मेजर मेजर इस्ट टाइम प्रियाड यूजिंग सियारो को परियोग करना है उसका साइन वे पैरामिटर देखना है उससे आपको कैसे नाप हुए आप एसी और ड इसी बोल्टिज को ओ दिखाए जाएगा उसमें पूरा आपका एक ग्राफ पेपर आपने देखाऊगा उस टाइप की स्क्रीन आएगी और उससे आपका आप नाप सकते हो और जो चालीसवा प्रेक्टिकल होगा और आठ वर नौई हफते का पाच्वा प्रेक्टिकल होगा उसमें आप इडिन्टिफाई देफ्रेंट कंट्रोल्स अब दा कंट्रोल्स अन दा फंक्शन जनरेटर फ्रन पैनल और जो हैं फंक्शन के बारे में बताएंगे और जो अलग अलग कंट्रोल है उनके बारे में समझाए जाएगा यह बारा घंटे का प्रेक्टिकल होगा और इसमें जो आठोए और नवे जब उस टोटल प्रेक्टल आपके जो आठोए और नवे हफ्ते में होंगे प्रेक्टल होंगे पांच पर घंटे होंगे पचास बारा घंटे का आपका चालिसवा प्रेटकल है उन चालिसवा आपका दस घंटे का है बाइस घंटे हो गए अनटिसवा प्रेटकल आपका फिर बारा घंटे का हो गया तो चौतिस और वागी दो प्रेटकल आठ अट घंटे के हैं तो आपका पूरा पचाज घंटे के प्रैक्टिकल होंगे और इसमें जो थ्योरी होगी आठवे और नौए हपते में, क्योंकि आपने इधर स्यारों के बारे में पड़ा है, फंक्शन चनले स्टर के बारे में देखा है, और मल्टी मीटर से कैसे नापना है, बोल्ट एसी डी मेजरिंग इंस्टुमेंट, जो इलेक्टिकल चीजे को नापने के जो इंस्टुमेंट है, उनका परिचाह होगा, इंपोर्टेंस एंड क्लासिफिकेशन ओव मीटर, अलग-लग मीटर के क्या महत्व है, उनका उनको बर्गी किरित किया जाएगा, और उनके बारे में में बता जाएगा, रैंज एक्सेंशन, नीड ओफ सेकलिबरेशन, ओब अगा जाएगा, करेक्टरिस्टिक ओव मीटर त्येर्स एंड एर इन मीटर वो समझा जाएगा, मल्टी मीटर यूज आफ मीटर इन डिफरें शरकिट ओव बताएगा, मल्टी मेटर के बारे में बता मेट्रों को अलग अलग मेटरों के जितने के बारे में बताया, उनका प्रियों कने का प्रियोग मे. में use of CRCRO का प्रयोग बताय जाएगा और function generator के बारे में बताया जाएगा LCR meter के बारे में बताया जाएगा तो ये LCR meter का theory इसमें है और LCR के बारे में LCR आगे जाके ये इसमें LCR की theory तो use अभी नहीं हो सकता आगे जाके LCR का use हो ये था आपका आठ्वे नौव हपते है एट्थ है नाइन्थ week syllabus for first semester ITI electronic mechanics अब जो दस्वे हपते का 10th week जो होगा आपका उसमें जो सिखाय जाएगा वो सिखाय जाएगा प्लान एंड एक्सक्यूट शोल्डरिइंग डिसोल्डरिइंग ओव वीरस इलेक्रिकल कंपोनेंट्स लाइक सुचेज पी सी बी एंड ट्रांस्पॉमर फॉर electronic circuit अब इलक्रोनिक सर्कुट में जो भी जो चीज यूज होते हैं उसको हम को प्लान करना है योजना बनानी है solding करने के लिए disolding करने के लिए अलगला type के जो component होते हैं छोटे-छोटे component है PCB के उपर लगे होते हैं transformer लगा होता है PCB में देखा होगा और जो दूशी चीजे लगे होती है उनका solder कैसे किया जाता है उनको disorder कैसे किया जाता है और सिखाय जाएगा उसमें जो प्रेटिकल होगा दसवी वीक में वह होंगे आपके छाए प्रेक्टियल होंगे और पच्चीश घंटे के प्रेक्टियल होंगे यह आपका पहला प्रेक्टियल जो गए 41 होगा कोर्स का practice soldering on different electronic components small transformer आराम और आयन लक्स छोटी चोटी जो जो है लैकस हैं उन पह और जो अलग अलग छोटे छोटे हैं अंको कैसे करते हैं कैसे करते हैं और लिस भाजब कर लह 뭐가 बाई्यारिसमा जो प्रैक्टिकल होगा और इसका दस्वे खफब्सका होगा उसमें आपको IC की शोल्डिंग की जाएगी, IC बेस का जो अगर बेस है, एंड PCV, तो PCV के उपर है, बेस के उपर IC को कैसे सोल्डर करते हैं, वो सिखाए जाएगा, पांच घंड़ का होगा, 43 होगा, यह सारे शोल्डिंग बेस होगा, 43 होगा, जो सारे शोल्डिंग की प्रैकृ्टिस होगी, पंप होगा, यह विक्स होगी, उससे आप सारे शोल्डिंग कैसे करते हो, वो शिकाए जागा, 44 होगा जो सारे की बेस होगा, आपको जो अगर PCV का ट्रैक टूट गया है, उसको कैसे जोएइन करना है, है कैसे उसको जोड़ना है कि पैतालिस वार प्रेक्टरल होगा आपको इडिन्टिफाई एंड यूज आप SPST, SPDT, DPST, DPDT, टम्बलर, पुस्ट बटन, टोगल, प्यानो, स्विचेज, अलगले टाइप की जो चीजें हैं, कंपोनेंट हैं, उनको आइडिन्टिफाई करना है, उनका यूज बद सिखाएंगे और इलप्रों इंडिस्ट्री में ये पांच घंटे का होगा, में के पैनल बोर्ड यूजिंग डिफरेंट टाइप अव स्विचेज फॉर एक गिवन अप्लिकेशन, कोई इसमाज घंटे का होगा, और इसमें जो थ्योरी होगी, उसमें अलगला टाइप के शोल्डिंग गन्स रिलेटेट टू अलगला उसोल्डिंग के वारे में डिटेल में भी जागा, किस टेंपरेचर के लिए कौन साब को यूज करना है, और शोल्डर वायर के बारे में बता जाए जाएंगी, और टाइप आप टिप्स, वो सोल्डर जो है, उसके टिप्स क्या है, उसका टेंपरिचर रेंज क्या है, उसके वाटिज क्या है, उसके बारे मुचा जाएगा, और यूज ऑफ फ्लैक्स और अदर मेट्रियल और जो फ्लैक्स यूज करते हैं, गन का कैसे इसमाल करते हैं पर specific requirement के लिए solde and desolding station के बारेज़ betting डिसोल्डिंग station के बारे में बता जाएगा और उनके अलग-बख specification क्या है उनके बारे बता जाएगा और जो chamber change के बारे में बात practical में बिवієं बताए था वो theory में भी बताए जाएगा ये था दसवे हफ्ते का थियोरी थी और जब हम क्लासेज करेंगे तो पहले थियोरी करेंगे थियोरी के बाद प्रेक्टरल करेंगे तांकि प्रेक्टरल में आसानी हो ग्यारवा और बार्वा और तीरवा तीन हपते हैं इन में जो होगा तीन हपते का एक साथ लिया जाएगा इसमें टेस्ट वेरियास इलक्टोनिक कंपोनेंट्स के बारे में सिखा जाएगा कैसे इनको टेस्ट करना है यूजिंग प्रॉप और मेजरिंग इंस्टूमेंट प् उसको लेके उसको टेस्ट करना सिखाय जाएगा and compare the data using parameter है कि इसका यह होना चीए तो उसके साथ compare कर रहे के दिखाय जाएगा स्मेल सिंपल electronic power supply और एक सिंपल power supply बनाना सिखाय जाएगा और उसको टेस्ट करना और उसके function के बारे में सिखाय जाएगा यह होगा ग्यार वे बार वे और तेरी वीक का तीन वीक का होगा और इसमें जो practical होंगे पहला प्रेट करोगा शहतालिव सब्रेट कर होगा यह कूर्स का तो इसमें आपको active and passive component के बारे में बताए जागा active क्या है पैसिब क्या है जब थेओरी होगी तब बताए जागा डेटेल में तो इडिफरेंट टाइप ऑफ एक्टिव electronic components यह तीन हफते यह तीन घंटे का practical होगा सेटालिव सब्सक्राइब और इन तीन हफ्टों के बिग्यार वे बार वे तेरी हफ्टों का पहला प्रेक्टिकल होगा और अन्टालिस सब्सक्राइब क्योंकि रेजिस्टर में देखा होगा अपने अगर किसी ने देखे होंगा electronic component यह कोई चैसे देखी है उसमें लगे होए component तो एक चीज ऐसी होती है उसमें color लगा होता है तो उस color से resistance की value को कैसे आपने वो सिखाए जागा कैसे पता करते है code की मदद से और उसको multimeter से verify करना कि बराबर आता है या नहीं आता है यह होगा तीन घंटे का अन्तालिव प् physical defect और रेस्टेंस को उनके हाला से देख कर physical defect कैसे पहचानना है वो देखा जागा दो घंटे का practical होगा पाचासवा प्रेकल होगा identify the power rating of carbon resistor by their size size से उसके power rating carbon अलगला type के resistance होदे हैं तो carbon resistance का देखा जागा उसकी size के साब से और 51 जो इकानुआ practical होगा उस प्रेक्टिस और measurement of parameter in combination electrical circuit by applying ohm law for different register value and voltage source अब जो voltage source और वो यूज करके हम ohms law का इस्तिमाल करके अलगलग उसका measurement करेंगे parameter यह लक्रानिक circuit का यह होगा नौ घंटे का practical बावना प्रेक्टिकल होगा measurement of current and voltage in electrical circuit के electrical circuit में किर्चाफ law ohms law क्या है किर्चाफ law क्या है यह theorem बताया जागा और practical में उसमें इसको verify करेंगे और जो है किर्वपन्नुआ practical होगा वो होगा verify laws of series and parallel circuit with voltage source in different combination अलग अलग कंबिनेशन के voltage source से हम parallel और serial जो circuit होगा होते हैं उनका series में जो circuit होते हैं उनकी voltage और current को नापकर verify करेंगे और 55 जोगा पच्पनुआ प्रेक्टिकल होगा identify different inductor and measure the value of using LCR meter यह LCR meter जो पिछले दस्वे हपते का थोरी था उसमें LCR meter आया था practical में नहीं आया था उसका use यहां पर आया है LCR meter को use कैसे करना है हम inductor में उसका inductor नापते हैं different type को inductor के जो value है उसको नापते है LCR meter से L से inductor होता C से capacitor R से रेस्टेंस तो यह तीनों नाप जाते हैं इसका इस्तिमाल अगला प्रेज़ पच्पनुआ प्रेटकल होगा जिसमें हम inductor का inductor को को नापेंगे और चपनुआ प्रेटकल में हम कैपेसिटर को नापेंगे उसकी कपेसिटी को कपेसिटेंस को इंडेक्टरेंज को ना परेंगे, इंडेक्टर उससे पाचपुनों में, छपुनों में कैपेसिटर की कबेस्टेंज को ना परेंगे और यूज करेंगे LCR मीटर को और जो 97 प्रेक्टर होगा, उसमें हम टेस्ट सर्कुट को आइंडिफाइब टेस्ट, दा सर्कुट ब्रेकरर आइंड अदर प्रॉट्टेक्टिंग डिवाईशे और जो सर्कुट ब्रेकर होते हैं उनको टेस्ट करेंगे, उनको अइंडिफाइ करेंगे और जो इसी तरह के औरों के बारे में भी सीखेंगे ये था ग्यारवाँ बारवाँ और तीरवाँ जो वीक है उसके 67 अपरेटकल था और इसमें जो थ्योरी होगी वो जैसे अभी जब हम प्रेक्टिकल कर रहे थे उसमें ओम सलो की बात हुई ही की चॉप की बात हुई रेइस्टर के बात हुई तो ये सारे चीजें वहाँपै ठीहौरी में बताएंगे कि ओम्सलो क्या है किरुचुप स्लॉग खिया है रिजिस्टर क्या है टाइप ऑफ रिजिस्टर क्या है दियर उनके कंस्ट्ट्रक्शन कैसे वह बने हैं उनके के चाहे और कलर ़र कोडिंग के बारे बताया जागा पावर कोड एटिंग को और उसका करेंट का डिस्टिबिशन कैसे होता से और इन इंडेक्टर की बात हो रही थी तो किया चीज है उसके बारे मुंधा इंडेक्टिब रियक्टेण्स बोसे बारे मुझाए जाएगा टाइप ओफ polar type और dialectic constant significance of a series parallel connection और कài cketर के बारे में सिर्ज के स्य किषी कि सिर्ज में connection करेंगे पैलल करेंगे तुए कैसे बहेब करेंगा उसके बारे में बताए जागा और एसि और डिशी में करेंट में कैसे होगा उसके विखेंगा बताए जागा concept आप टाइम कॉंस्टेंट और यह आर्ची सर्किट का क्या कॉंसेप्ट है और एक कॉंसेप्ट आप डिजुरेंस एंड अप्लिकेशन इन आर्ची आर एल इन आर एल सी सिरीज एएंड पैणल सर्किट यह आर सी आर एल का मतलब है इंडेक्टर आर का मतलब है रैसिस्टर और शी का मतलब कैपेशिटर तो यह सर्किट तो के बारे में बताए जागा प्रोपर्टी और मैगनेट दिएर मैट्रियल preparation of artificial magnet significance of electromagnetism type of core release types construction and specification बताय जागा रिले कि बारे में रिले क्या है उनके बारे में डेटेल में बताय जागा energy storage concept क्या है self and mutual induction क्या है behavior of inductor at low and high frequency में inductor कैसे behave करते हैं low में और कैसे behave करते हैं high frequency में series and parallel combination q factor क्या है capacitance and capacitive reactance impedance क्या है types of capacitor construction specification application and tree electric constant significance of series and parallel connection of capacitor के connection के बारे में बताय जागा और capacitor behavior AC and DC बारे में बताया था time constant के दोबार आ गया तो यह सारी चीजे थियोरी में बताया जाएंगी यह सारी चीजे थियोरी में बताया जाएंगी यह होगा ग्यारवे बारवे और तेरियो हपते का course तो जब भी हम classes या वीडियो जारी करेंगे तो पहले थियोरी का करेंगे और ताकि वो चीजे practical में clear हो तो इस वीडियो के माधिम से हमने तेरियो हपते का syllabus clear किया और अब जो next वीडियो हम जारी करेंगे उसमें चौदेव हपसे स्टार्ट करेंगे और इसी के साथ आज का ये कोर्सा में पर स्वाप्त कर रहे हैं